तो लास्ट सेश्न में हम लोग ने पूरा सुपर्वाइश लिए लग अस अ delay निकर लिया था था डिगराशन प्रॉब्वम भी और क्लासिफेकेशन प्रॉप्लम भी दोनों तरह किर प्रॉल्म को हमनों डिस्क्स किया, फिनिश किया अच्छे थे प्रॉपर, इंदेफ में डिस्क्स किया, सो आज के मॉडूल के साथ हमनों स्टार्ट करेंगे, अन्सुपर्वाइस दरनें, जिसमें, विल साथ विल्ट के मेंस क्लस्टिंग स्पेशली आज, ठीक है, कि अच्छे सेशन, लेट सी क्या के मुड्यम के विल्ट करेंगे, we'll discuss what is k-means clustering, what is, what are the geometrical and mathematical intuition, क्या के इसका mathematical or geometrical intuition हो बोगेंगे, अच्छे से, we'll see how do we select our k-value, याज अगर k-nearest neighbor में भी हमने देखा है, कि k लिए सबसे best value को चूज करने के लिए method होता है, लिएक मैंड़ क्यूंग है लोग नाञिवू मतर आल अवसिंग पार य regenerate और यह सीवटाश कि अल्बूस्टर यु द विने संगूस्र मेंडिवाट ए intent और ली यु दे मर यु कि अव्यू आणनल इि सर लिएर सम्स ट है साट ध many Chancee he is लुक karena we will see the Battlick macht videos so let's let me start with my notebook just tell me कि विजबल है नहीं ah oops sorry विजबल है थांक्स रहा याश हर्शेता चलो चलो पर्फेक्ट तो अविज तक शुपर्वाइस दर्निंग कि अम साट कर रहे हैं तो एक बेसिक एक इंदूशन मैंने एक हमारा सेशन था इंट्रॉट्शन तो मशीन लेनिक उसमाने इसक्रास डिसक्स किया था इस उन्सुपर्वाइस दर्निंग क्या होता है लेक्वाइस लेबल प्रोवाइद नहीं होता है लाइक कैसे रहा रहता है कि तुम्हारा इम होता था इस तुम्हारा इम होता था इस डेटा से पाटर्न तुम कुछ मिल पाए या कोई स्ट्रक्चर मिल पाए ठीक है इसको तुम देख पाऊ इसको तूम देख पाऊ आ जब्क गौन है अगर मैं अगर मैं स्पर्वाइस लनिंग का बात करूं तुम्हारे पास एक एक सेट होता था जिसमें तुम्हारा इंपुट फीचर होते थे एक सब्सक्राइब पास एक लेबल पीचर होता था यू इसमें कुछ लेबल होते थे राइब टेकैं यह ओता था एक है यह ओता था लेकिन जब हम जन्न बाके possibility का बात करते हैं तो यहां पर हमारे पास इंपुट फीचर तो होता है यह इंपूट तो होता है लेकिन हम लेबल प्रौड नहीं करते हैं यह हम प्रोवाइट नहीं करते हैं इसका कोई काम नहीं है हमारे पास ठीक है इससे हम वर्क नहीं करेंगे तोकिंग बाउट अन्सुपरवाइज लेर्निंग वी विल ओनली फोकस ओन आवर इसको यूज करके विल प्रेडिक्स सम्काइड पाटर्न कोई पाटर्न चुपा होता है डेटा में रही वह हम देखने कोशिश करेंगे विल प्रिगर आउट की भाई इस पूरे डेटा सैट में क्या कुछ नाच्रल पाटर्न बन रहा है जिसको हम कोई अपना डिसिजन में य इस प्रिछा आपना लिए तग इस नाच्रल पाटर्न तो इस प्रिख च विल उग्स टूर्ट अव्स टूर्ट उड वक्रिष डैट इस विल इस तो अब अब जैसे कि थोड़ा से समराइज कर दो तुम लोग के लिए कि एक मिनिट जस्ट एक मिनिट क्या हुआ कि एक मिनिट नस्ट एक मिनिट कमिनिटु एक मिनिट लिए सुल्ट कंव लोग स्टायश को इक अब ये थक मिनिट स्टाइएग क्या कि एक मिनिस 2 एक एक मिनिट एक Saul कि भKEN recipe ।एयम झाल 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 लाइप में तुमको उसके काफी लोग मिल जाएंगे एनिवेज चला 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 तो हां हम लोग डिसक्स कर रहते हैं अन्सुपरवाइज लेरिंग तो तुम्हारे पास इंपूट पीचर सेट होता है ठीक है तुम्हारा एम होता है कि उस डेटा से कुछ नाशनल पैटर निका जालो और उस पाटरन से तुमकुछ अपना लेट से बिजनस प्रॉब्लम में वो बिजनस प्रॉब्लम सॉल्फ करोगे कोई और टाइक का प्रॉब्लम है उसको सॉल्फ करोगे एक मैं ग्जांपल के साथ पकाइदर दिखाऊंगा तो लेट सी वाट अधर दिफरेंट कर दिफ एक लेख टो नबारइ मशिर्ण अभारथ Disponortunity Reduction हमारा है को अरदीक session है एक आगे हम क्सेशन रखेंगे पी विल एक session on dimensionality reduction आगे तेरा सम प्रॉमलीड डिटेक्शन और भी इसका दॉर और आगे तुम देख सकता हूं एक तैरा सम association problem and more so these are in general some classification further classification on unsupervised machine learning okay one type of problem is known as clustering problem another one is known as dimensionality dimensionality reduction and you have another set of problem which comes under anomaly detection okay so let's uh to in this session will focus on clustering only and in this clustering if i have to further subdivide it it can be the one uh one can be k-means clustering joan hum apne session mein discuss karinge there is higher hierarchical clustering one is tv scan as you watch around so we'll in today's session we'll focus on this only so first let's understand clustering what happens first let's start with clustering only let's see ki ye kya hokta agar mine koi clustering ko agar sasa mine koi idea deena hoga na so i can take it as an example where uh you have to group similar data something like this kubhi aysa huwa na ki 9 10th ff 11th ff 12th ff boards exam hoot te thay to midterm exam hoon us ke baad jis ka jasa percentage aya uske sasa section change hoota ta something like this correct as a sunim agar nai bhi hoa ta sune hooga this isu tarah sa hoota hai right aim kya ra ta ta ki jo padhne wale saare bachche unko eek section mei dala jae unse kam joe unko eek section mei and so on right hoota tha to waha pa bhi hama aysa hi karta hai ki agar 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 let's say my section mei gya take section mei gya us section mei let's say sare padhne wale bachche hai so for example if i make a section if i make a group something like this if i make a group something like this is my isa my data point hai these are my student let's let us say or main kisi bhi data point question mei se uthaya let's i pick this point so i know ye woh bachcha hai jo padha hai right correct correct so this is one example of clustering uh clustering mei discuss karne jaha raha ho this is a very important use case which is known as customer segmentation we will discuss this problem also and i would appreciate ki tum is pro is this topic pick project banao apna minor ya major tum choose karlo thik hai we may choose by yourself we will talk about customer segmentation so let us say let us make a data set which looks something like this you have the annual income of the person you you have this annual income okay okay and you have their uh credit score chalo bank example you have their credit score you have their credit score you have some data something like this okay so if i plot a graph on these two features is agar may ye do feature pe ek graph plot karu let us say something like this i plot a graph i am saying ki my in in this direction i am uh plotting annual income credit score credit score i assume i assume that is a good question i am uh i am uh i am i am i am i am i am कुछ इस तरह से जो यह बताता है कि तुम कितना अच्छा सब्ना पुराना लोन अपना चुकाय होगे विकाज इसी के बेसस्पर तुमको लोन मिलता है तुम अपना पहले जो भी कोई लोन लिये होगे उसको टामली पे कर चुके हो तो एक बस एक मेट्रिक्स है जिसे तुम तुम जच कर सकती हो कि यह बंदा का लोन के साथ कैसा relationship है अगर बंदे ने पहले कोई लोन रहा है तो इसको बहुत अच्छे से टाइम कर रखा होगा तो अगर जिसका आधत है टाइमली पे करनेका तो नेक्स ताइम अगर वो तुम अगर तुम उसको लोन दोगे तो तो द तो वो तुमाहनों लोन चुका देगा, right? खर्षिता अर्या। सजांक श्या। फ़िम ये थम्स-प इफ इस प्स्टेंज पर्फेक, तो ले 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 प्लोट अ देजिए ले कि बाद अ ग्राफ अन लेट सेट इसार मैं डेटा पोइंड there are my different data points this is a scatter plot let's say okay so you can see ये जो सारे लोग हैं let me make ये जो सारे लोग हैं ये एक cluster form कर रहे एक group form कर रहे है उसी तरह यहां भी एक group form हो रहा है right तरह यहां भी एक group form हो रहा है something like this यहां भी एक group form हो रहा है something like this let us say this is group c1 cluster c1 this is cluster c2 this is cluster c3 and this is cluster c4 कोई दिकत आर रहा सशांक कोई दिकत मैंने बस एक नॉमल अपने से क्लब कर दिया क्यों क्लब किया देखो अगर तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओ तुम देखने के ट्राई करो कि एक cluster से मेरे को क्या information क्या मैं pattern observe कर पा रहा हूं तो let's focus on this cluster c2 cluster पर focus करते हैं तो यह cluster वह वह लोगों का ग्रुप है जिनका अनुवल income भी कम है और credit score भी कम है धान से देखो इनका अनुवल income भी कम है और credit score भी कम है राइक करेक्ट लेट्स टॉक अबाउट इस पीपल c4 cluster इस c4 cluster में देखो तो यह ऐसे लोग है जिनका अनुवल इंकम तो हाई है लेकिन credit score कम है ठीक है let's talk about c1 cluster c1 cluster वैसे लोग है जिनका अनुवल income तो कम है देखो अगर यह अनुवल इंकम का scale है तो इसमें यह थोड़े कम वाल्यू पर आ रहे है लेकिन का credit score काफी हाई है ठीक है और यहाँ से given I can observe four different patterns out of this data set correct make sense । अब इमाजन कि तुम एक बैंक वाले हो और तुम यह एक financial product बना है let say you have three different set of credit card और let's say you have four different financial product you have some pension scheme right let's say you have some pension scheme, you have a regular credit card, ठीक है एक regular credit card है यह तुमको sell करना है and you have let's say you have a gold credit card and let's say you have a platinum credit card, platinum मतब प्लाटिनम मेटल का नहीं उसमें बहुत हाई पीचर होगा सम्थिंग लग दाट यह चार चीज तुमको sell करना है अब यहां पर let's say this is a D1 credit card, D2 और यह लोगो इसको D1 ले लेते हैं D1 से रिप्रेजेंट कर दूंगा D2 D3 या सुड़ो यह स्वाट आप अब मेरे को एक बात बता हो अगर मेरे को pension scheme बेचना है कुछ लोगों को अगर मेरे को call करना या फिर वैसे लोग के पास अपना भीज़ना है तो इन cluster में से मैं किन के पास भीज़ूंगा let's try to solve this business problem तो जिनको pension scheme चाहिए वो ऐसे लोग है जो अपना चाहते हैं कि हमारा अब बुड़हापपा यहर वें हम कह सकते कि जब उनका एज काफी हाई हो जा तब उनके पास एक income का source होगा रई तब उनको एक income का source चाहिए अब ऐसे बताओ जिनको भी अपना like towards the old time उनको pension का जरुवत होगा I can make an assumption कि उनका अभी income उतना अच्छा नहीं होगा तब ही वो चाहते है ऐसा अब इसका अभी income बहुत अच्छा है तो obviously save कर लेगा अपने future के लिए राइट तो I can see from this four cluster यह वैसे लोग है जिनका annual income भी कम है और credit score भी कम है अब जिनको pension हमको बेचना है credit score का था कुछ खास फर्क पड़ नहीं रहा है मेरे पास right लेकिन अगर मैं इन लोग को बेचने जाओंगा इन लोग के इन लोग पर चलाओंगा तो मेरे लिए बेकार के फायदा बेकॉज यह लोग भाई जिनका income हाई है वो technically क्यों pension scheme में अपना पैसा लगाएंगे जिनका income थोड़ा सा कम है I can make this assumption कि भाई ऐसे लोग मेरा pension scheme खरीच सकते हैं तो ठीक है if I have to sell my pension scheme I can simply say I will target C1 people and C2 people अब let's talk about credit card credit card जब तुमको देना है तो you have to consider the credit score also जिनका credit score अच्छा है तुम उनी को credit card देना चाहती होगी अब जब तुमा पास एक regular credit card है तो regular होतना जादा कुछ teacher होगा नहीं तो ठीक है तुम कह सकती कि I want to sell it to the people belonging to C1 cluster इन लोगों को मैं अपना regular credit card बेच होगा ठीक है you can do it you can sell it to C1 people इस cluster में जितने भी लोगे उनके उनके उनको तुम बेच सकती हो regular credit card इसे लोग है तो उनका परचेजिंग पावर भी ज्यादा होगा वो परचेज भी जारा चीज करना चाहेंगे इंकम ज्याद है भाई simple और जब इंकम ज्याद है तो उनको obviously मैं ये gold credit card पकड़ाना चाहूंगा कि तुम मैं और feature दूँगा gold के नाम पे तो तुम अपना purchases करोगे और let's say तुम कभी default ये तो मेरे पास as a bank income हो जाएगा ठीक है I can sell it to regular credit card तुम लोग C4 रूप को दे सकते हैं हां दे सकते हो लेकिन C4 में देखो ना annual income ज्याद है भाई annual income ज्याद है तुम को तुम तुम ज्यारा favor करोगे ना common sense अब तुम ऐसे bank में भी दिर इस एक कोता है normal customer और एक कोता है HNI customer high network individual customer to high HNI लोगको ज्यादा like service मिलता है तुम बैंक में होगे तुम जाओगे तुम जाओगे तुम बैठाएगा चाय पानी तीछेगा तुमको कुछ loan sanction करने कुछ भी करने डेडिकेटली उस पर work करेगा अगर तुम मेरे पाद जादा पैसा लेकर आओगे तो थोड़ा जादा फीचर दूंगो दूंगा पहसे सकते हो कोई दिककत नहीं है लेकिन अगर अगर तुको सिफ अगर एक आपमी को चूज करना हो तो देफिनेटली विल गोफासी थ्री पीपल यह साही लोगो को तुम बैशना चाहो गया राई तो दिस वाज़य इस वागे इंट्रेस्टिंग केस कि हाव यूर कस्टो आल्सो तुमको यहाड लेट से आड रन कराना चाहते हैं यूस दिस दस्ट्रिंग मेथर्ड देर ठीक है चलो अब हम स्पेसिफिकली डिसक्ष गरते हैं के मीन्स लूस्टिंग पे तेके अब यू स्पेसिफिकली फोकस वाना के मीन्स लॉस्टें वाकत फोकस ओन दिस अब के मीन्स क्लस्टेंग इस वरी मच्छ सिमलर तो दिस इस वरी मच्छ सिमलर तो दिस थी कि तुम्हारे पास कुछ डेता सेट होगा उसको तो छोग प्लस्टर करना है निंग क्या करना है ले ज़े अगें यहां अब सम डेटा सयट यह क्या बन गए भाई चला यहां सम डेटा सेट चला यहां सम डेटा सेट तुमको एसेंशली करना बस यह होता है कि तुमको इस डेटा सेट को ना फिर से क्लस्टर में बस पार्टिशन कर देना है तुमको इसे बना लिए अब किस बेटा है तुमको इस बादा गाई नेरस नेवर पड़ा होगा तो के इस आन इंटीजर राइट वान टो थी फूर कुछ इसका वैल्यों होता है ऐसे के मेंस ट्रस्टिंग में भी दर गान बी के क्लस्टर्स अब तुम पूछो के मेरे से बोलोगी थीक है शिंज है क्लस्टर तो बना लिए अब किस बेसिस पर हम क्यों डिसाइड करें कि कोई डिटा पॉइंट इस क्लस्टर में है या इस क्लस्टर में है या इस क्लस्टर में रहाइट चलो उस को और देखते कि हम कैसे डिसाइड करते है की होता क्या है तो यहां पर एक क्टर इंपॉर्टन है है यह half some you have a key factor which is just that your data point just a second whatever is your data point whatever is your data point data point should belong to the cluster with the nearest mean or average or if I am talking about geometrically centroid let's discuss data points it should belong to only that cluster just say this cluster mean is the nearest one take my example let's go I hope let me make it clear let me assume two case case one and case two other cluster form so we will see two different cases let's say this is my data set let's say this is my data set something like this this is how my data set let's say this is my data set are 그래서 Yeah let's say this is how your data set looks like चल्ड अब एक cluster बनाते हैं which looks something like this क्योंको पहले मैं इसको copy कर लेता हूं because same हम इधर भी करेंगे चल्ड अब केस वन पर ध्यान दो इस case कम ध्यान देता हूं अगर मेरे को cluster बनाना है तो I can make a cluster something like this I can make a cluster और यह दिखी रहा हुआ कि कि इस cluster का अगर में को mean लेना है अगर मेरे को कोई mean लेना है just a second let us assume कि this is how your cluster looks like बड़ा कर देंचाल यह रुकों एक minute मैं इसको हटा देता let me remove automatic shape बड़ा मेरा होगा चल चल जाएगा let us say that this is how my cluster looks like परा क्लस्टर रहा हुआ परा क्लस्टर रहा हुआ यह मैं अपने से रांडमली बना रहा हुआ कोई अभी लॉजिक नहीं है इसका यह दो क्लस्टर देख रहा है तो इसका mean कुछ यहां पर आएगा इसका mean कुछ बीच में आएगा something like this right आएगा तो this point is known as your mean और तुम geometrically बात करोगे तो this is known as centroid अब चलो एक चीज़ देखते हैं कि यह actual point जो है हमारा आएगा यू कन सी इसके और data point के बीच में काफी distance है यह दिख रहा है काफी distance है कोई भी तुम data point उठा के देख लो काफी distance है तो दो नहीं cluster में ठीक है काफी gap देख रहा है मेरे कौँ so you can you can have an observation here that your distance between centroid and your data point is large यह एक क्लस्टर हमारा बन गया यह एक क्लस्टर हमारा बन गया तो अगर तुम थोड़ा सा भी अपना geometric brain लगाओगे इसा रहा सा रहा सा रहा सा try to figure the distance between centroid and data point is small minimize that data point that is your aim is तुम्हे यह जो distance दिख रहा है ना data point और मीन का इसको कम करना है मिन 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 माइस करना है तभी वो cluster एक अच्छा cluster के लाएगा हां सचान हर एक data points है कि कुछ specific data points है जो उसके पास में उस cluster के data points है अगर यह cluster है एक cluster मैंने बता दिया तो मेरा बस जो भी हमको सोचना है बस उस cluster के ले सोचना है अभी के लिए अभी में जब हम क्लिकिंगे से लोग स्कोर तो वहां पर हम यह भी देखेंगे कि वी ऑल्सवांट कि डिस्टेंस बिट्वीन देखेंगे कि अगर्म यह cluster के बारे में सिर्फ सोचे तो इस क्लस्टर के जिपते भी डेटा पॉइंट है उसी के सिर्फ बात कर रहा हूं उसका डिस्टेंस मीन के साथ कम होना चाहिए जो लेट स लेट स लेट सुट्क अबाऊट इमागरिथमिक अप्रोच सबसे पहले तर वी बीडि माथमाटिक्स तो अगर्थम इस संथिंग लाइग दिस लेट स स्टेप वन पहला स्टेप इस वेरी क्लिर की तुमको अपने से के नंबर अफ सेंट्रॉइड को सेलेक्ट करना होता है फिलेट से यून गो फर थी सेंट्रोइड तो तुम्हारा के इस एक उपाल सुट्री और तुमको तीन सेंट्रॉइड अपने से हिसे यूवाव्न सेलेक्ट इसमां अब भी मॉडल बेलट करेंगे तो वहां भी स्टेक को देखेंगे यह प्रानय म्ली सलेक्ट के इनिशल सेंट्रहिए भी वानियपक टूछ फोऑन टू इड्रीपो पाइवर अभी हमंयों अगे कि हम भी हमारा best k value कैसे मिलेगा वो भी हम देखेंगे लेकिन तुमको start करना होता है कुछ अपने से अपने से कुछ मान के चलो you wanna go for 3k 3 clusters 4k 4 clusters 5 clusters 1 cluster 2 cluster it is something you have to start with the पहला step is something जो तुम करते हो तुम करोगे ठीक है now let's go for step number 2 तुमने कुछ k cluster decide कर लिया the next step is that you have to group the point you have you have to group the points which are nearest to the centroid चलो इसको को भी discuss करते है यह point क्या कहता है let us say कि तुमने के का वाल्यू pre-decide किया है initially तुमने बोला कि चलो हम वी स्टार्ट में के जिक पास्रूप की so let us see if your data set looks something like this तुमने बोला कि चलो तीन सेंट्रोइट हम decide कर तो तुमने बोला कि मेरा पहला पुर्ण कुछ यहां पे होगा दूसा सेंट्रोइड में तुमने का तीन संट्रोइड यहां पर स्पैसिपाइय कर दें एक संट्रोइड हमारा है एक संट्रschaftЧто मारा यहां ठीख है नो सट शाया हिपर चेया लोग विच्टाफे निएतरि स्ट्री तुछ सब्ख़ेस्टन नियुए कितनध cluster which may look something like this क्या हो गया यह कौन से point आ गया this is okay you can make a rough cluster यह तुम group बना रहे हो कि जो तुमाँ centroid था उससे आस पास जो भी point उनको तुम एक साथ group कर दिये जो भी point let's let me write यह new one this is your new two and this is your जो भी यह new one new two new three point के आस पास थे सबको तुमने एक साथ cluster कर दिया तो इस cluster में वो सारे point है जो new one point के आस पास है यह cluster में वो सारे point data point है जो new two cluster के आस पास है और यह cluster में वो सारे data point है जो new three cluster के आस पास है so this is how your step two looks like now let's see how your step three looks like so in step three what you have to do की यह जो अब जड़ा ध्यान से देखो इनिचली जो centroid है यह तुमने decide किया है right let's say let's say कि तुमारा एक data set है और your observation set is something like this one two three till ten this is how your initial data set looks like so this initial data set का just tell me इसका mean क्या होगा its mean वोड बी फाइव right आर रहा पांच होगा mean गिब यह थाम्स अप पफेक्ट अब let's say कि मैं इस data set को कुछ इस तरह से divide कर दिया कि पैले इस क्लस्टर में one three five आया तूसरे क्लस्टर में two four six eight आया तीसरे क्लस्टर में one two three four five seven और नाइन आया अब बच गया one two one two three four five six seven eight nine और एक ten बच गया तेक्ट है यह तीन क्लस्टर तुमने फॉर्म कर दिया अब जड़ा में बात बताओ अब क्या इस डेटा इस डेटा पॉइंट का mean five रहा जाएगा अब में तो चेंज हो जाएगा इसका mean तुम निकालोगी तो फाइप प्लस थ्री एट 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 वान नाइन नाइन बाइट इस त्री इसको मुवन बोल देता है इस डेटा सेकंड डेटा सेट का तुम में निकालोगी तू प्लस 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 एट तो सिक पूर तेन और ट्वेंटी और ट्वेंटी वाइप पूर इसका mean कुछ पांच आएगा राइट अब लेट सी थर्ड मीन नाइन सब्सक्राइब नाइन सब्सक्राइब तो यहां पर भी यही सेम चीज होगा लेट मी रेज़ेट यहां पर भी अब सेम यही चीज होगा कि अब जो तुम्हारा क्लस्टर बना है उसका mean निकालो ठीक हे कैसे मीन निकालें हे I will tell you. So, what I am doing is you have to calculate the new centroids as the mean of all the points assigned to each center, each cluster और और I can also write centroid, चलो अचलो, देख़ने, I will take this example only, इस example व को उसे करूँगा चलो अब ज़ेख धान से देख्पो, आगर मैं ये एक्जामपल लूँ तो लट मी रेज टिस मिन क्योंकि हमारा मीन चेंज हो गया है तो हुमारा मीन यह घून है है अब हमारा मीन जो गया तो ऐसा गरते हैं यह अब जो हमारा cluster है उसका मीन निकालते हैं तो यू कैन से इसका मीन कुछ यहां पर आएगा somewhere है new one again इस data set का मीन कुछ यहां पर आएगा new one and new two again इस data set का कुछ यहां पर आएगा somewhere down here new t right आया अब अब डोंट आशनी की centroid कहसे निकालते हैं तो लेच से अपस्वान यड किसे ना निकाले गा तो तमॉन निकाले हैं तो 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 तुम्हारा जो मीन निकाले गा गा तो विए गोड़ वाइ यए कोडिनेंट जो आएगा मीन का इस वोड बीन वी दिए कोडिनेंट पर देमीन पर दा लुट्टर सो अभी में इसको ए्टार रिस्टॉट अस्का इसको अब एक बात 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 जब हमारा फिर से प्रप्रेश्टेप हमारा नया मेन बन गया तो विल डू वाट विलागें प्राइड टू ग्रूप देप अब हो सकता है तुम्हारा क्लस्टर ऐसा नहीं दिखते अब जब तुम नया ग्रूपिंग करोगे तो यह नीव क्लस्टर में लुक समफिंग लैग देश यह सारे point एक साथ हो सकते हैं यह सारे point एक साथ हो सकते हैं एक एक्जामपल दे रहाँ अब डिस्तन्स मेरे को क्याप्लेट कहना पड़ेगा वो काम ने कर रहा हो सकता है अधर से दूसरे cluster में जा सकते हैं ठीक है iso what you have to do you have to repeat this step until ऐसे करते रहोगा data set नया बनते रहेगा नया cluster बनते रहेगा mean change होते रहेगा लेकिन एक time के बाद after some number of step like step को let's say तुम चार बार किये पांस बार किये छे बार किये there could be a number of time जिसके बाद तुम्हारे जो centroid है वो change नहीं होगा what I am saying let's say after some iteration that repeat step 2 and 3 until these centroids जो भी तुम्हां centroid जो value आएगी ना x coordinate y coordinate में या पर let's say x1 feature में y2 feature में वो change नहीं करेगी यह change करेगी तो बहुत कम let's say decimal के third value के बार change करें इतना इतना कम change आ रहा हो तब तुम समझ जाना कि you have finally reached your point तुम्हारा cluster बन चुका है cluster का centroid आ चुका है that's it so what you have to do you have to repeat step 2 and 3 until these centroids no longer change कोई significant change नहीं मिले मेरे को तब मैं समझ जाओंगा कि I have to stop my steps तो कोई दिक्कत है algorithm में algorithm बहुत easy है मैंने try कि अपने बैसे कि मैं इसको थोड़ा सा और decompose कर दूँ अच्छे से तो क्या यह तमझ में आया हर्शिता श्रया सशांकार रहा है algorithm क्या कहता है कि जांग कि जांग कि तब तक निकालेंगे जब तक हमारा एसेंट्रोइट की एंड नहीं के लिए तेखो होगा क्या होगा क्या जैसे तुम पहला जैसे iteration 1 किये पहला iteration किये तुमारा mean का value let's say mu1 का value 3.687 आया something like this iteration 2 किये mean का value कुछ 2.673 आया something like this iteration 3 किये तुमारा new one का value 2.672 आया तो अब देखो यह दो जो value है यह almost similar है ना कुछ जादा खास third digit पर जागे change किया तब हम समझ जाएंगे कि हम अब iteration 3 पर stop कर जाएंगे ठीक है तब तो this is your final value of mean और इस mean के आसपास जो values जो data point होगी वही तुमारा cluster count करेगा अब देखो यह actually क्या होता अगर तुम को इसको अच्छे समझना है तुम कुछ problem solve कर सकता हो वह problem है अपने session में सकता हो जैसे semester exam यह सब क्लिए होता है data point कुछ value अपने से दिया गया उसको तुम को घड़ना होगा तो तुम तुम में को दिक्कत है तुमारा तुम को ऐसा YouTube का session कर लिंक पे तुम को problem जहां पर solve कर रहा हो कोई तो वहां से तुम आइडिया मिल जाएगा कि क्या हो रहा है क्यों कि तुम यह distance calculate करोगे तो तुम फिर अगे युक्लिटियन distance लगाओगे फिर उसको sort करोगे लाइट ऊपर के कुछ जो काफी आस-पास के नजदीक point होगे उनको तुम एक साथ रखोंगे बागी सबको eliminate करोंगे बागी को सबको दूसरे cluster में डालोंगे राइट कि we will do like this only और यह step होते रहेगा होते रहेगा ऐसे तो तुम को अगर तुम like semester exams का बात कर दो तो हम लोगे paper में दिया रहता था कि you have to do it till three iteration four iteration number of iteration specified रहता था था but actual जब हम code बिल्ड कर रहे तो ऐसा कुछ नहीं होता है number of iterations भी हम specify करते है but we'll see उसका विदूर्वत नहीं पड़ेगा so now the question is कि हमने यहां पर अपने से assume किया पहला step यह assumption हमने खुद अपने से लेगे let us take case equal to three so now question comes कि क्या कोई के ऐसा तरीका है logically जिससे हम प्रेडिक कर पाएं कि के का अच्छा वाल्यू क्या है what should be the correct और appropriate value of K yes there is a method so let's discuss the selection criteria for K तो अगर तुमको के का वाल्यू चाहिए let me take it through an example let's take let's take the previous example only take it I'm taking this example मैं इसको erase कर देता हूं और यह mean को भी मैं erase कर देता हूं चल यह तुम्हारे पास एक data set दिया हुआ है अगर मैं K का value let's I take K is equals to one और मैं अपना mean कुछ यहां पर specify कर था हूं something like so now just calculate इस mean से सारे data point का distance यह distance calculate करो try to find out this distance हरे data point का this cluster right यह distance calculate करो okay so you may see की अगर हमारा K is equals to one है and if I take K is equals to two let me take K is equals to two है let me raise the clusters this is how your data set looks right अब मैं के का वाली दो रखता हूं तो I can assign two clusters one is here one is here let's empty these two examples अब फिर से मैं क्या करूंगा कि फिर से मैं उस cluster में जाओंगा अगर मैं यह क्लस्टर बनाया let's say यह क्लस्टर बनाया let's say यहां पे तो सिफ एक क्लस्टर बनेगा हमारा तो अब इस क्लस्टर के सारे points से मैं distance calculate करूंगा यह distance निकालूंगा उस mean के लिए तो यू में सी कि यहां पे if I take case equals to one अगर मैं डिसन्स का स्क्वार कर देते हैं तो यू में यह सी इस केस में the distance would be very high distance distance का square जब कर दो तो बहुत बड़ा वाल्यू आएगा right because यहां पर यह extreme points से भी हम distance calculate कर रहे होंगे उस time में लेकिन हाँ इस case में क्या होगा कि वह थोड़ा सा थोड़ा सा वाल्यू कम हो जाएगा तो तो जो हम यह distance calculate कर रहे है न कि लेट से लेट से कि तुमारे पास कुछ observation है what I'm doing is let's say you have a set of observation यहाँ सेट अप्जर्वेशन विच लोग सम्थिंग लेक तिस से तुमारे पास x1 value है x2 value है till xn value है ठीक है तो तुम पहले क्या करोगे as usual तुम इसको partition कर दोगे what you will do you will partition this thing into some set of cluster you will partition them in some let's say k clusters तो यह k cluster का set होगा यह कुछ ऐसा दिखेगा s1 cluster होगा इसमें s2 cluster होगा s3 cluster होगा और let's say if I'm taking k cluster तो total sk clusters इतने clusters होगे अब for example अगर मैं यह cluster रिक उठा हो s1 cluster इस s1 cluster में कुछ values होगे let's say x1 हुआ x5 हुआ x7 हुआ something like this अगर मैं s2 cluster उठाऊंगा इसमें कुछ values let's say x2 value आया x3 आया something like this अगर मैं s3 cluster उठाऊंगा तो इसमें कुछ values होगा something like let's say x6 x7 dot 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 something like this हो सकता है तो मैंने क्या बोला कि यह काम करो हर एक cluster में जाओ और उस cluster के mean से सारे data point का distance calculate करो let's say कि इस cluster का mean होगा mu1 इसका कुछ होगा mu2 इसका कुछ होगा mu3 तो मैं क्या बोल रहा हूं कि do this calculation once you are done with this to this calculation कि जो भी तुमारा x i point है उसमें से mean का distance को क्या करो square कर दो x i point क्या है इस cluster set में यह x i point है यह x1 है यह x5 है यह x7 है इस cluster set में यह x2 x3 है और mui है कि उस cluster set का जो mean है वो because हम यह सारा step सारे clusters के लिए करेंगे s1 cluster के लिए करेंगे s2 के लिए करेंगे s3 के लिए करेंगे तो मैंने क्या बोला यह mean निकालो sorry यह quantity निकालो data point का mean से distance सारे सका square करो क्यूंकि तुमारे let's say data point में sorry cluster में कुछ let's say your x i are all the points in the si cluster तो यह जब quantity निकालोगे तो एक cluster के लिए सारा distance का square निकल जाएगा but you want to do it for all k clusters ठीक है we'll sum it for all k clusters सारे k clusters के लिए मैं इसको कर देंगे so this quantity यह तुम जो देख रहे हो this is known as within cluster sum of square और in short this is also known as wcss यह जो पूरा mathematical term आया ना इता बड़ा सा this whole thing this is known as wcss अर तुमारा aim यह होगा कि वो k cluster चुनो जिसमें यह पूरा quantity सबसे कम हो you can see here if i take k is equals to two here the distance is quite less than this thing यहां पर देखो कितना जारा distance है यहां पर वो distance फड़ा कम कर दिया k के वाली लेट से 3 किया मैं so now the distance is even less every distance और कम हो गया so what you have to do you have to actually minimize this thing you have to minimize this thing so this expression is known as wcss within cluster sum of squads okay जब तुम इसको minimize करोगे तो तुमारा पास mean or average of the data point in SI cluster SI could be 1 2 3 जो तुमा cluster set हो तो actually तुम देखोगे जब तुम इसको एक plot में एक एक graph में plot करोगे न so this comes out to be something like this if not this let me take my k values here and let me take my wcss value here there would there k का value 1 होगा 2 होगा 3 होगा 4 5 6 7 8 let's let's say 8 k तक में देखना चाहता हूं so you may see कि जब तुमारा k का value सबसे high है sorry k का value सबसे कम है that is when you k is equals to 1 your wcss value would be very high बहुत high value आएगा question and when you increase the number of k's हुमारे value decrease करेगा and there would be a point एक पॉइंट ऐसा आएगा जिसके बाद से यह value saturate हो जाएगा यानि कि के बढ़ने के बाद भी कुछ ज्यादा खास wcss value कम नहीं गवा so if i plot a curve if i plot a curve if i plot a curve ठीक है आर रहा है दिख रहा है श्याद दिख रहा है there is this point this is the curve अब you may see here कि जैसे हम यह k is equals to 4 cross किये इसके इधर हम cross किये wcss का value almost same है it is almost same let's see it is almost same saturate कर गया value correct और रहा है खर्शिता श्रेया से श्शांक और अगर मैं फ़रसा उठेश से उठना का कोशिश करूं you may actually see कि तुमारा यह जो हाथ का यह जो elbow है यह elbow की तरह यह figure लग रहा है यह पूरा figure जो है यह पूरा जो curve है यहां से लेकर यहां तरह यह हाथ का जो हमारा elbow है उसकी तरह लग रहा है right correct थोड़ा थोड़ा तो this figure is known as elbow figure और elbow curve अब ज़र यहां से देखो when k is equals to 4 जब k का value 4 के equal है तो you can see k के value जब 4 हो रहा है उसके बात से सारा point almost same wcss create कर रहा है right almost same है बाती सब के value के लिए 5 6 7 8 को दिख रहा है almost similar है almost same scale पर है so the value जहां जो के का value आ रहा है जिसके बाद से सारा point saturate कर जाये this point is known as elbow point this point is known as elbow point और यही हमारा ideal k value होता है तो अगर मैं पास एक let's say कोई cluster बने कोई data set के लिए और मेरा elbow point k is equals to 4 पर आ रहा है तो you have to go with 4 clusters so you can say that from this curve you can say the ideal k value is k is equals to 4 is it clear is it clear say aria harshita give me a thumbs up if it makes sense और यह इसी method को elbow method कुछते हैं this is this is called as elbow method अधिकर इताम इसी है यह करव हम प्लॉट करें हम सको implementation भी हम इसको प्लॉट करके देखेंगे अब सको प्लॉट करके देखेंगे तो तुम लेट से के का वाली कुछ कहीं से start कि कि देन तुम यह WCSS कर फॉर्म किये तुम्हें दिख रहा है कि लेट से मेरा मॉडल का यल्बो पॉइंट कुछ पोर के सब्सक्राइब कर दूंगा के का वाली पोल ले लूंगा करट आगे समझ में यह चीज अब जो तुम्हारा पहला step है ना अगर तुम अपना algorithm देखोगे तो जो algorithm का पहला step है ना कि randomly select your k initial centroid यह सबसे important step है कि इस इसर मेक और ब्रेक step या तो मॉडल को अच्छा बना देगा यह पूरा खराप कर देगा विल्स लेट सी कैसे कि अबने हम आ पब च्छर ुच्छ लुक्छ सम्थिन यह चाच्छ ग्रडेक, छुछ इस विल्स लीच लेट लीच वाध लीच व्य। इस लाग्ड़क, लिच व्य। विजबल है सब कॉचन सहँ और रहा mist लाओ रहा श्छांब हर्शता स्रेः रहा लेट मी से डीजर योग डेटा पॉंट्स ठीक है थीज़ डेटा पॉंट्स अब अगर एक आईडियल केस होगा अभर अपने से दिमाग लगाओ अगर एक आईडियल क्लेस का मैं बात करूं तो यह क्लस्ट्रिंग कैसा दिखना चाहिए इपालिट मी कॉपी अगर मैं इसका क क्लस्टिंग करना चाहूं एक कुछ पॉइंट और पड़ा देता हूं एजी होगा तो मैचने में यूर आईडियल क्लस्ट्रेंग इफ आई टॉक आउट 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 आट एक एक आउट आई आईडियल क्लस्ट्रेंग तुम मेरेको बोल सकते हो कि ये श्रिंजे भाएabling दा आईडियल क्लस्ट्रिंग कुँड लूव लॉक संथिंग लेयक दिस कि ये सारे पॉइंट और ये सरे पॉइंट एक क्लस्टर में आ गह सब्सक्र practicing कुट में यह सारे पॉइंट एक क्लस्टर में आ नहीं होगा इसका एक यह पे होगा इसका कहीं यहां पर होगा और इसे में भी कहीं वहीं रखता है तुम इन सब्सक्राइब कर रहा होतना सुन उजेए आयडियल इसकायों स्नेूंभ लेकिन कभी वेलिग अभी क्या होता है जब तुम्हां मॉडल परफॉर्म करो गेना तुमको आईडिल क्लॉस्टिर नहीं मिल पाएगा अ कि यह गेट क्लॉस्टरिंग सम्ञेंग लाइट इस और यह तमारा मॉडल है यह तरहाँ तरह गर्दारी कर दे यह कुछ इस तरह से लाइट कर्दे किय तमारी कार तमारे ले को पालब कडरने काई ली स्क्रीन शॉट ले रहे ना को एक अदमी लाप्टप पर यूज कर रहा हूं कुछ इस तरह से क्लस्ट्रिंग करते हैं अब अगर मैं सेम अगर मीन निकालने जाओंगा अब तरह, यू कर रहा हूं का जॉल टा मनॉध यूई टीns वнос्ट लोग तो लिए गें त्वी तम स्क्रीं तो कर रो तो इसदर दिस्टेंस आर मोर हेर लाज दिस्टेंस राइट बिट्वीन मेन डेटा पॉइंट राइट तो इस इस वी डोंट यह जो यह जो हुआ है यहां पर यह जो कर्दारी हुआ यह हम नहीं चाहते हैं लेकिन कभी-कभी मॉडल ऐसा बना देता है और मैं तुमको बताओ यह होता है इसलिए है पिखास अुमने कुछ correct k-value से start की हो तो इस फिनोमेना इट इस ओनों आस इट इस ओन्न आज राइंडम इनिश्लाइटेलेशन राप अधिस नोन एस राइंडम इनिश्लाइटेशन यह करता ही नहीं चाहते हैं बिकार्स ये सारे डेटा सेट आपस में आस पास है काफी क्लोजली पाक्ट है इनको एक साथ रहने तो ये लोग दूर है इनको अलगर अलग करो ये होता है इसलिए है कि अगर मैं लेट से अपना इसलिए अपना इसलिए इनिशल डेटा सेट लेट सेट लेट सी वाइज दिस हापन लेट स आंसर दिस क्वेश्चन कि भाई तुम क्यूं हुए हो वाई तो लेट से कि तुम के जिवास्टू थी पर वर्क कर रहे तुमने के जिवास्टू थी डिसाइड किया यहां तक ठीक है जितना नंबर अफ के किये डिसाइड किये उसमें दिक्कत नहीं दिक्कत है कि जब तुम इनिशल सेंट्रॉइड डिसाइड किये ना तुमने इनिश what you did that these Centroids are near to each other यह गलती तुमने कर दिया कि जो तुमने यह जो त्यों सेंट्रोइट डिसाइड किया था ना न्यू वान इसको आसपास रख दिया तो अब हुआ यह सेंदे अब जब distance calculate होने लगा न अब जब distance calculate हुँआ न तो यह ठीक से हो नहीं पाया और क्यूक्ugen्हार तिस्टेस केदित ही मेरा थीक से नहीं वंपाया है कुमारा क्लस्टरिंग गलत बन गया है का कुछ अगर यह पॉफंक उस तंक दिख रहा है है सारे एक साथ जा रहा है तो यह क्लस्टर एक बन गया यह क्लस्टर एक बन गया यह क्लस्टर एक बन गया this is something you don't want this come fix कैसे करें how can we fix it how to fix you may ask this question तो यहां यह जो तुमने गलती किया है ना कि centroid को आसपास रख दिया है कि इसी को हम change करें हम centroid को दूर कर देंगे we'll keep them distant apart if again this is your data set मैं बोला कि ठीक है है हमको centroid ही decide रखना है रखना है रखना है रखना है रखना है चलो पहला कुछ मैं यहां रख देता हो something like this new one दूसरा कुछ यहां रख देता हो new two फीसरा कुछ यहां रख देता हो new two now you can see my centroids are distant to each other तूर है एक दूसरे से that your centroids are far apart तो अब जब clustering हो रहा होगा अब जब clustering होगा तो you can have a clustering which may look something like this फिर अब यह जो बागी स्टेप है फिर अपडेट होगा वाल्यूस तो तुम्हारे पास सही clustering आ जाये जो लेकिन तुमने पहला स्टेप किया ना वही डिसाइड करता है कि वेदर इस मॉडल वोड वर्क और नॉट क्या तुम राड़नम इनिशिलाइजेशन ट्राप में फस होगी या नहीं फस होगी और जो करेंट जब तुम्हारे अच्छे से हो गया तब तुम्हाई कोई दिखते तो यह फर्स स्टेप जहां पर तुम्हां राड़नम्ली अपना डिसाइड करते हो कितने क्लस्टर लेने हैं कौन से क्लस्टर लेने हैं कौन से फ्लस प्लस प्लस गॉरिंदम में लीक्ति स्कसर कि ए सदॉने सेंटोई्ट्स से निकालना इना इसको तूर तूर कर दोगे अगर तुम्हां पहला पॉइंट यहां रखा है यह प्ला पाइल आफ हूं अब जो रेने ऐ दिस्ट OD दिस्टेंस से det irrelevant बड़े यह जो distance से यह बड़े यह जो distance से यह बड़े you want to maximize that distance तो हम यहाँ यही करते हैं इसमें क्या करते हैं कि हम जो पहला point है वो तो अपने साफ से चूज कर लेते हैं तो इतना freedom है तो model बना रहे तो पहला centroid तुम decide करो तो यह step one is your first step is very simple that you have to select the first centroid and this centroid can be random अपने से चूज करो जो मर्जी तो you may select it randomly ठेक है आर रहे हरशनिता स्रेया सुषान्त इस ट्यर्ट पर्फेक्ट पर्फेक्ट मजा आरा है चलाए अब आपने से चूज करो अब आब आपने से चूज करो चलाए इस सेगेंड स्टेप सेज्ज एक काम करो तुमने जो पहला पॉइंट यहां निकाल है न म्यूवन ऐसा करो कि आप एक न्यूटू पॉइंट रखते हैं और इस न्यूटू पॉइंट के बीच यह डिस्टंस को बढ़ाते हैं के इस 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 तरह से बढ़ाएंगे कि एक प्रॉबाबिलिटी एस्टिमेट हम यहां पे करता हैं डिस्टंस पर नहीं करता हम प्रॉबाबिलीटी पर वर्क करते हैं कि ट्राइट टू मिनिमाइज इस प्रॉबिलिटी की यह आसपास है अगर प्रॉबलिटी कम लेट से ट्राइट तू मिनिमाइज दी प्रवबलिटी की दोनों पॉइंट एक दूसरे के आस पास हैं कि अब होगा यह कि छिंजे थक मिन प्रॉबबिलिटी का बात किया अग्धा प्रॉबबलिटी से हम कैसे पता लगा पाएंगे here is the trick what you have to do he let's say कि तुम अब अपना second point निकालना चाहते हो तो let's say that for each uh remaining remaining centroid के लिए इसके बाद का step वामनी रहेगा इसले हम राइट राइट इस that for each remaining centroid what you gonna do is सबसे पहले लिए you will select a data point let me name it x this is your data point जो तुमने अब यह probability जो होगा it is very interesting क्योंकि यहां पर numbers का बात नहीं करेंगे अब यहां पर distance का बात करेंगे तो this probability this would be proportional this would be proportional to the square distance of x with the closest with with the nearest already chosen centroid तुमने already centroid चूज कर रखा होगा उससे यहां पर लेट से कोई एक पॉइंट निकालों तुम यहां पर लेट से कि तुमने वन शेलेक्ट कर लिया है तो अगर तुम इस पूरे डेटा से इस कोई भी एक पॉइंट निकालों let's say I choose this point this is the point I choose. So, I will try to find a probability कि यह point फ़र दूर से लाहि करें I will try to find out की यह point फ़र से दूर लाहि करें वो दूर लाई करेगा, then only I can make a centroid somewhere around that point, correct, idea मिल रहा है, अगर यह point के, अगर, जैसे for example, अगर मैं यह point choose करूँ, so you can see, यह point काफी आस-पास है, तो मैं इस point के, जो मैंने point select किया है, मैं इस point के आस-पास इतना centroid नहीं मना सकता हूँ, I can definitely go for this point, इसा दूर रहा है, so what you have to do, you have to find a probability estimate which looks something like this, that let's say, heat bx is your distance between x and already chosen centroid, this distance can be Euclidean, it could be Manhattan, you may choose, no issues, so this is the bx, जो तुमने point अपने से चूज की है, वहां से लेके, जो अल्रेडी चोजन centroid, उसकी बीच का distance, I am saying that to be bx, so the probability, probability, let me write the probability, of x, this is given by this formula, dx को square कर दो, you are, you are talking about square of distance, because distance का भी positive हो से था है, negative हो से था है, जो मुसका square कर देते हैं, तो, we get a positive value only, and what you will do, what you will do is, अब बाकी जितने भी remaining point है, जबके साथ ये distance calculate करो, और सबका square से सको divide कर तो, that is how you bring the probability, so what you are saying is, let us say there is a point x dash, in the same cluster, तेगे, और in the same data set, not cluster, sorry, और तुम सबका summation ले लोगे, ये, same चीज़, you will do it, you will do it for all x prime, which will belong to your data set x, this is the probability, you are, you will be finding it, अब इस प्रबबलिटी के साब से, you can actually iterate over and try to find out a point, which actually makes sense, to you, the best part is, कि हमें ये step नहीं करना होता है, if you're using some kind of model, like if you're using some kind of library, like Skygetle, उसमें बस याफ to just give this keyword, k means plus plus तो ये पुरा step हो जाता है तुमारे लिए, so क्या यह idea तुमको मिला कि यह कैसे वर्क कर रहा है, क्या यह idea मिला, where this term e x prime is what, this is the distance this is the distance between x prime in the data set, जो तुमारे एक्स्टाम इन देटा सेट होगा, let us say this data set is x and nearest already chosen centroid, take it, this is your x prime, b x prime, sorry, distance of x prime with your nearest centroid. So, this was all about k means plus plus, this is the algorithm and you actually repeat this step until you get your entire, like you repeat it, repeat till your k plus, sorry, centroid, are chosen. यह जो पूरा step है, यह तुम करते जाते हो, दूसरे centroid के लिए तीसे centroid के लिए चौत है जो इतना भी तुमने सेलेट किया है, तो नौ लेट्स सी कि हमने model तो बना लिया, अब model कितना अच्छा यह भी हमको judge करना है, right, जैसा हमने regression में देखा था हम accuracy उसका देख रहे था है, किता accurate है, classification के हमने classification matrix matrix देखा, right, तो let's see, कि how do we judge कि हमारा जो class clustering हमने किया हो, कितना अच्छा, तो we use something which is known as, इसका aim क्या है, you have to just evaluate how good the clustering is, clustering कितना अच्छा हुआ, यह बताओ, बस किसी जी को evaluate करना है, जैसे अगर regression करते थे तो हम यह देखना चाहते कि regression कितना अच्छा हुआ है, कितना अच्छे से हुआ है, हम अगर इधर बात करते हैं क्या बोलता है, classification में देखते हैं, तो हम यह देखते हैं कितना अच्छा classification हुआ है, the same way, we'll see, using this score, कि भाई तुमने कितना अच्छा क्लस्ट्रिंग किया है ठीक है तो इसको करने का 3 step है there are 3 steps involved the first step is something you have to calculate just a second you have to calculate mean में इंटर क्लस्टर स्वारी इंट्रा क्लस्टर इंट्रा क्लस्टर इंट्रा क्लस्टर इस्टेंस यह क्या होता है आओ चलो देखते हैं यहां जो माने एक्जाम्पल दिया था ज़स्टी है यह दो एक्जाम्पल लेते हैं यह दो एक्जाम्पल लेते हैं तो तो जो तेल मि अगर मैं यह एक क्लस्टर बात करूं और सांक्ष्रिया, आर्या शांक्स्रेया, if I talk about this cluster only, you can see कि इस cluster में, the distance between each of the point with another point is quite less, और मीन से भी distance कम है, right, और you can say कि इस points are closely packed, तभी हो एक cluster में आया है, right, दिख रहा होगा, if you can take this example, इस example में देखो, इस cluster के सारे point आपस से काफी आस-पास है, they are quite close to each other, अगर मैं से कुछ क्लस्टर का बाग कर रहा, just focus on this cluster, इस cluster के सारे point आपस में काफी आस-पास है, अपने means से काफी close है, right, make sense, so you can see, अगर हमारे clustering अच्छा हुआ है, तो the distance between each of the point within the cluster would be very less, यह जो assignment हुआ है, यह सब different points का is cluster में, वो काफी high होगा, अच्छे से assign हुआ है, so that is what you have to calculate, you have to calculate the mean inter-cluster distance, यानि कि उस cluster के हर एक point आपस से कितना एक दूसरे के आस-पास है, उसका mean निखा लो, so this is given by this formula, let's say कि एक CI cluster हम define करते है, let's say for a point i in cluster, एक अपने से cluster define करते है, CI, इसमें यह जो mean inter-distance, intra-cluster distance है ना, it is denoted by A of i, A of i stems पो denote करते है, and this is given by your distance between, let's say i point हमने choose किया है, से लेके एक j point उस cluster में, तो अब हम जब इसका distance ले रहे हैं, तो हमको इसको summation करना होगा, हम सारे point के लिए करना चाहते है, ठीक है, अब यह j point किया है, j point is only, उस i point के इलावा बाकि जो different point house cluster के, so what I am saying, use i point के लावा, what I am saying कि this j belongs to your ci cluster, and your j is not i, i को छोड़गे सारे point, this is what it is, and this d of i j is, d of i j, is the, distance between data point i, and j in pi cluster, अभी है distance, euclidean distance हो सकता, it could be manhattan distance, but it is, it is a distance, so अब bean निकालना है, तो just tell me, हम को इस्टो कित्या number of observations से divide करना होगा, हमने एक point already select के, let's say कि इस data side में 5 point है, इस cluster में 5 data, data, data point है, एक हमने choose कर लिया, तो we have to divided by 4 only, बाकि 4 ही बचे, बिकाज हम उनी चारी के साथ distance is calculate कर रहे है, so, what you have to do, you have to divide it, you have to divide it, by, let's say, this is the number of data elements, जो cluster में है, minus 1, you have to, uh, oops, we have to find out, अब हुआ हमारा मीन, so, this is what your AI is, is it clear, आ रहा, हर्षिता, सशांग, स्टेया, is it clear, this is what your AI is, जादा वो आसपास हो गया, क्या मैं अच्छे से लिपता हूं, जस्टेया, यह वाला पॉइंट इको बता दो, तुमने एक क्लस्टर का एक पॉइंट चूस कर लिया है, तो अब कितने total number of clusters बच है, sorry, कितने number of data point बच है, अगर मैंने यह चूस कर लिया, पूरे data cluster में लेट से 5 point है, तो अब सिर्फ 4 बचेगा, तो this is given by CI minus 1, this is the total number of observation, ठीक है, and now what you are saying, we try to find out this distance, DI, J, this is the distance between I point and J point, अब क्यूंकि हम कुछी cluster का बात कर रहे हैं, तो what I am saying is, try to take its summation, where all the J point will be from your CI cluster, CI, जो हमने cluster decide कि है, उसी में यह point J लाई करता है, और हम यह चाहते हैं कि जो हमने initially point I choose कर रखा था, वो यह point भी, उसके लावास आ रहा हो, तो I am saying, कि, your J should not be equal to I, this is what AI is, और यह mean intra cluster distance, अब क्लियर हुआ सचान, अब एक बात बता आओ, इस दिस्टेंस जितना कम होंगा, उतना ही अच्छा है हमारे लिए, यह क्लूस्टर कंपेर करो, यह क्लूस्टर कंपेर करो, यहाँ पे, the distance is quite high between each other, यहाँ पे यह distance high है, the AI value would be high, यहाँ पे AI value कम है, so I can say, कि जहाँ हमारा AI value कम हुआ, उत्ता अच्छा clustering हुआ है, or you can say, or you may write something like, your assignment, how good your assignment is, this is inversely proportional to of A of I, जब AI value high होगा, तब assignment उत्ता अच्छा से नहीं हुआ होगा, जब यह value low होगी, तो assignment high, अच्छी assignment होगी, और इसका उल्टा भी हो सकता है, ठीक है, अब यह AI value में बताता क्या है, what is the inference, one word, and that word is cohesion, cohesion means, कि वो data point, आपस में आसपास से कितने close है, how well they are packed, कितने अच्छी से वो closely packed है, is it clear, this is what cohesion means, cohesion simply means, कि वो अपने से एक दूसरे के आसपास, कितने अच्छी से है, कितने close है, so यह तो हो गया, यह तो हो गया, mean intra cluster, now let's see कि, we'll calculate mean inter cluster, mean inter cluster, so you want, कि यह cluster की बीच का भी जो distance है, यह भी कम होना चाहिए, बहुत से पर से पर लुटे नहीं होने चाहिए, अला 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 चाहिए, because, इसके बीच का जो इंपर मेशन है, बहुन हो ल्ष हो गया, and I don't want that and I don't want that so you have calculated the mean inter intra cluster now we will calculate the mean inter cluster a mean nearest cluster of distance you have to calculate gain nearest cluster this is what you have to calculate let's say let's say let's say it obviously is put it data set we are taking more than one cave okay so there could be other clusters there could be other clusters something like this let's say this is cj this is ck something like this these are your different clusters so a good clustering is the one where the distance between between let's see a point manage choose kya to a point Joe I have a nearest cluster say this distance has to be minimum for all the different data in the next cluster I want this distance to be minimum average daily to warm average chart of minimum more huh huh you don't have to be separation home historian at taking place it is an L यह दूर पॉइंट है तो उनको पता लग रहा है कि भाई तुम अलग लग लग लेगे लेकिन अगों देटा में है न अ जब data में closeness है data दुसरे के आसपास है तो हम यह देखना चाहते है कि तुम क्या इसमें अच्छे से clustering कर पाते हो can you calculate can you cluster out here perfectly this is also we want कि यह जो distance है cluster के बीश में for all the different points यहां से यहां ले लो यहां से यहां ले लो कहां से यहां ले लो this has to be minimum so what I am saying is for let's say कि तुमारे CI cluster अपने से choose कर लिए वहां पर तुमारे कोई इत point है so let us say कि there is some CJ cluster which is your next nearest cluster I guess यह visible अब होगा just a second let us say let PJ beer cluster which is your next nearest cluster next nearest तुम बिंज बॉच कर सकते लेका अब मेरे को मेरे को आदा गन टॉल लगेगा विकाज यह लाफ्स टॉपिक है इसके बाद हमनों प्राक्टिकल करेंगे तुम पोन पर सुच कर लो और तुम खाते-खाते देख लो let's CJ is your next nearest cluster ठीक है तो अब ऐसा करते हैं कि let's say we take some I point which belongs to your CI cluster मैं तुम खाते है word skip कर मैं mathematically लिखना चाह रहा हूं तुम लोगे लिए so I don't think this में कोई दिक्कत होगा let's say we have a cluster this में से मैंने एक data point select किया that is your I point so now you have to calculate something which is known as B I ठीक है and this B I is given by again same thing you have to calculate the distance between I and J I point तुमारा first cluster में होगा J point जोगा वो दूसरे cluster में होगा and you take its mean so mean लेंगे so we want this J point to be belonging to some CJ cluster ठीक है अब simply इसी बात है कि अगर हम दूसरे cluster में करेंगे तो I can never be equal to J I or J कभी equal नहीं हो सकता because हम दूसरे cluster का बात कर रहे हैं करेक्ट करेक्ट अब जब हम यह summation लेंगे अगर हम यह summation लेंगे तो हम किस value से divide करेंगे I'll simply divide it by the number of points जो हमारे CJ cluster में होंगे let let me denote it by modulus of CJ ठीक है कोई दिक्कत and I am saying कि यह यह जो तुम quantity लाय होना you have to minimize this quantity you have to minimize this quantity you want to find its minimum you want to minimize this quantity यह value जितनी कम होगे तहा अच्छा से clustering हो पाएगा दूर जैसे बोलते हैं न कि अगर तुम कि अभी इंडिया और South Africa का match था World Cup हम जीते क्यों जीते क्यों में इतना अच्छा लगा बिकॉस एक मुमेट ऐसा जहां पर हम लोग अल्मोस्ट हार चुके थे 30 बॉल में 30 रन वहां से जीत अपने तरफ लेना वह अच्छा वह बड़ी बात है अगर मुसको लेट से South Africa को सौरन सा राय होते तो हमें उत्रा खुशी नहीं होता I am just saying a generalized statement खुशी होता obviously लेकिन लेकिन इतन कांटे का टकर से अमने जीता वहां से अपने match अपने अपने पाले में पलटा तो वह जो quality of captaincy था तो हाँ ठीक है वह बहुत अच्छी पात है 100 जीताया good लेकिन जहां पर हारने वाले थे यानि कि जब data points एक दम एक दूसरे के आर्स पास है वहां से मैंने यह decide कर पाया कि यह data point एक cluster में जा रहा रहा इसके बगल वाले दूसरे cluster में जा रहा that is more quality clustering because अगर तुम एदम एदम algorithm तो आपनाख है नहीं कि वह देख पार है कि एक दूसरे के आस-पास है या नहीं वह बस distance calculate कर रहा है अब जितना अच्छा से वह यह separation कर पाएगा उत्ता अच्छा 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 बात है मेरे लिए logic जो भी माने दिये captaincy वाला अगर कोई win prediction कहता है कि तुम्हारा opponent team 99% chance है वह जीत जाएगा और तुम वहां से match जीत गए तो it is a much better quality of you कि तुम वहां से जीत गए अगर सिंपल था कि तुम्हारा win percentage is 85 तुम जीती रहे और तुम जीत गए कोई बात तो ठीक है अच्छी बात है तुम जीते हैं राइट तो this is what you have to do I guess example के साथ समझ में आ गया होगा why are we even calculating this clear तो अब हमेश्चा की जड़ा इस सम क्या इस सम में क्या पता लग रहा है what is the inference अभी मैंने बता है कि यह दोनों वाल्यूज कित अच्छे separated है कित अच्छा से separation किया है तुमने अब जब तुमने step 1 और step 2 कर दिया है now you have to do a final step now you have to do a final step which is you have to calculate si you have to calculate the silhouette score for data part कैसे calculate करेंगे let's see so your si your si is given by 0 इसका value 0 होता है when it is 0 if the number of data point in your CI cluster is 1 अगर एक cluster माने पास बना वास में सिफ एक data point है so it is 0 straight away कुछ if but else नहीं कुछ if but else नहीं otherwise otherwise if your number of points in CI cluster is not equal to 1 or you may say it is greater than 1 let me write greater than what because not equal to 1 में तो जिरो जिरो भी हो सकता है so I'll rather light greater than 1 so it is given by this formula कि तुम BI में से AI को सब्ट्राइट कर लो BI minus AI and you divide it by maximum value AI और BI में से जो बड़ा वाल्य होगा उससे डिवाइट कर लो simple AI और BI में से जो बड़ी वाल्य होगी उससे डिवाइट कर लो तो BI से डिवाइट कर दो AI बड़ी वाल्यू आई है तो AI से डिवाइट कर लो ठीक है इस वाट यह सिलोट स्कोर इस जनरली तुम यह फॉर्मुला कोई बुक पढ़ोगे कोई आर्टिकल पढ़ोगे वेबसाइट पे कहीं पे युल पाइंट इस पॉमला हां यह भी कहीं कहीं मेंशन है इसलिए मैंने रखा इसको बट दिस इस वी मोर इंपॉर्टन पॉमला बिकॉस इस से हम सारे जनरलाइजेशन हम कर लेंगे जो भी हमारा रिक्वाइड है ठीक है सो अब ज़र यहां देखो हम ब्याइए मैंस ए निकाल रहे है और वियर डिवाइड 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 इट पाई यहां से तुमको एक चीज़ नोटेस कर पाओगे चैंड और यह सिलोट पूर इट्वीट बेट्विट वान आ यह था ना इन रिए थिए रहेंगे इस पास हो सकता है जिरो क्या स्पास हो सकता है वन के आसपास हो सकता है तेक है चाहरो लेट से कि तुम्हारे पास कोई वैल्यू आगया गई अब हमें क्या पता कि इस वाल्यू का क्या करें कुछ इससे हमें पता तो लगना चाहिए लेट सी ता लेट सी इस इंटरप्रेटेशन एक बार जब तुमाने पास वाल्यू आ जाए तो तुम क्या उसे इंटरप्रेट कर पाहता हुँए तो लेट से यूवव एसाइज पो तो अभी तुमने ढें देखा इस कन लाइ बिट्मीन थी इफ्रेंट वाल्यू इस वन क्या आसपास हो सकता है जिरो क्या आसपास हो सकता so what I am saying it can your SI score can be very close to 1 or your SI score would be very close to 0 or your SI score would be very close to minus 1 यही 3 case बनते हैं हमारे पास यह तो 1 के आसपास होगा यह 0 के आसपास होगा यह minus 1 के आसपास होगा right तो अगर यह 1 के आसपास है if this is the case it is a very good clustering so I can write you can say it is a good clustering बहुत अच्छा clustering हुआ है मेरा अगर यह minus 1 के आसपास है है तो एकदम इसका उपोजिट होगा that the clustering is bad ठीक है आर रहा है सशांग अरशेता इस च्छा है और अगर 0 हो जाए जालो 0 वाला केस में if I talk about this या तो 0 इस केस में होगा या तो 0 तब ही होगा जब BI-AI 0 हो जाए अब BI-AI 0 तब ही होगा जब दोनों cluster एकदम आसपास होंगे एकदम कॉंसाइड तर रहे होंगे यारे कि तुम दोनों भी difference नहीं नहीं निकाल पहोगे से कौन से क्लुस्टर पहला कों से criminal क्लॉसरा क्लॉस्टर है अब नबॉर्ट एंड इन डिफ्रेंड और और ईथिन दे you have इन डिफ्रेंट लेस्टर तो नहीं पर्खीन निक कर पाऊई कॉंसा लेक्से कॉंसा लेक्सा क्लॉस्ट एंब दो आजुम से शयंक स्थ्स्थ तरह विए गया ये टीजिए कि ये क्या है कि क्यम ब्स का मत्मर्कसंगा इसका इसका शमजरी इसका मत्मट मुच्टिकंगा गॉमेटिकली गॉमाथमाथिकली तू़ टीजिए तो नहों लेट एड ओन तो इस अ प्रक्तिकल पार बहुत हमने देखा मतमेटिक्स बहुत रहे ट्रॉ कर किया सब चीज़ नो लेट एड़ गाथ अधुली इंपलिमें इस तफ तो अगर तुमने अपना डेटा सेट लोड कर रखा अपने नोट बॉक में तो काइनली ओपन इट अप वी बिगिन इस इस विजबल मैंने अलरीड इंपम लॉट्स यह कर रखा है इस को जुम कर जाता हूं उस लुड़ कर रहा है तो सबसे पहले लेट सबसे लेट साइब लेट लोड टी लड़िए यूड़ इस matflotlib .5plot .5plot as PLT और वो import warning भी कर लेते कोई warning message नहीं है import warnings warnings dot filter warning and we'll simply ignore it now you are done with it now let's load our dataset so I'll simply write df is equals to pd dot read csv let me zoom in for us read underscore csv and here I'll simply pass on the name because I'm same folder में आई उसकर रहें that's ready let's see our dataset this is how your dataset looks like you have name you have age you have income good let's see this dataset में कितने values है so I can go with df on shape c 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 df c c c okay basically first we have to import this thing from skmeen.cluster import kmeens cluster so once this is done what you have to do you have to make a model you have to make an object here this way you will pass on this function from kmeens then you have to assign how many clusters you want random state your n unit should be auto by default auto you have to copy it let's say we work with three clusters for each of four clusters work like that char clusters one of them sklearn.cluster import kmeens and we'll simply let's make an object km and we'll pass this thing we'll go with random thing half if you want the number of clusters to be 4 you can simply say my number of clusters should be 4 now your model is ready ab kya karte hai ki hum aapne data set jomne x value ya hapne these are your features hum isko fit karte hap predict karna shuru karte hain so there is this fit function to fit bhi kar sakta phir predict kar sakta but kyun karamaha paas say the fit predict hain we'll simply compute the cluster center and predict its value for each data each data point how can we do it let's say let's make a variable first I'll name it white pred will pass will pass in km.fit अब जरह यहाँ ध्यान से देखो your x is what अगर तुम यहाँ ध्यान से देखो let me तुम्हारा x जो है वो यह दो कॉलम है राइट इन दोने के बेसिस पर तुम क्लुस्टरिंग करना चाहते हो तो वील्स देख लेता है इसको हमें काम करते हो कि अपने data frame से separate कर लेता है तो उसके लिए मैं तुमको पता यह था query clay you can always use this age income income यह तुम्हारा दो कॉलम मैं आएगिस हाँ यह तुम्हारा यह दो कॉलम बनतका है so we will simply use this as our x so we will zoom कर लेता हां कितना थी x के जगा हां I will simply pass this ठीक है if I do you can see if I if I print this y-pred I will have the different predictions पहला जो point हां वो जो cluster no. 2 में है पीसरा जो point है वो cluster no. 0 में है and so on ठीक है हमने 4 clusters रखाता है तो 0, 1, 2, 3 4 cluster center बन गए अब एक काम करते हैं हम अपने initial data set के साथ और changes करते हैं यहां पर एक name column है यहां पर age column है और यहां पर income column है ऐसा करते हैं एक नया column यहां पर बनाते हैं जिसमें हमें यह पता लगे यह जो पर्टिकुलर रॉप का जो point है यह किस cluster में बिलॉंग करते हैं क्लस्टर जिरो में है cluster one में है two में है किस में है चलो ऐसा करते हैं ऐसा करते हैं कि let's add the cluster information let's say we'll add the cluster information to the data frame कैसे करेंगे तो तब से पहले step one कि initial add data frame में यह कहां column हमें बनाना होगा तो we'll make that column let's say tf cluster वा नया column ready है अब हम इसमें value assign करेंगे तो this value has to be this thing ypred ypred होना चाहिए ठीक है I'll simply write ypred and let's see our data set now perfect so you can see all the different values has some cluster center पहला रॉब है यह यह क्विद्टर नमर टू में बिलॉग करता है यह इसमेल है यह क्लुद्टर नमर जिरो में बिलॉग करता है यह देविड है यह क्लुद्टर नमर वन में बिलॉग करता है and so on right so now let's do what this is something we have done now तो अगर तुमको जानना है जैसे there is always some coordinate cluster का कोई coordinate होता है so you can go here and just simply search cluster center you can have an attribute name cluster center cluster center थे को यह क्या करता है this attribute simply give you the coordinate of the cluster center cluster center if there is x feature x1 feature and x2 feature हम दो feature का बात करते है feature space का तो उसा coordinate क्या है ठीक है this is something we'll predict there is also this inertia इसको भी हम use करेंगे which will give me this sum of square distance to the sample this is simply your WCSS simply sum of square distances तो पहले हम इसको यूज करते है cluster center यह attribute है तो अब attribute का attribute की तरह यूज करेंगे like by the model name cluster center you can see हमने जितना number of cluster defined किया था four cluster हमने decide किया है तो चार clusters का मेरे पास coordinate आ गया यह एज है यह income है पहले कोडिनेट था यह एज है यह एज है then you have the income so you have four different values 3.29 something e raised to the power 01 e raised to the power 04 for the income column इस तरह से clear आया so now let's do what इसको एक scatter plot में रिखते है कि कैसा लगता है so let's let's make it in a scatter plot about scatter plot के लिए सब से परदे तूको यह करना होगा you have to make a data 4 data frame ने हो जिसमे पहले data frame जितने 0 cluster वाले सारे एक में आजये data frame 2 जितने 1 cluster वाले सारे एक में आजये data frame 3 में जितने cluster number 2 वाले वो सारे आजये और प्रस्ट नुम्ह पोर में जितने थ्री वाले वो सारे आपके लेट्स क्रियेट और सेप्रेट डेटा फ्रेम पॉर इच्छ ट्रॉस्टर एक ऐसा करते हैं कि लेट्स एडियाफ वान दीयाफ टू दीयाफ प्री यह चार टॉस्टर डेटा फ्रेम रहते हैं अब यह बने कैसे सॉपरेंगा कैसे तो यह व्याइब टो टूंग क्लस्टर आज यह वाप डेटा फ्रेम जिसमें उद पास्ट स्क्रे कर ओ यह जिसका भी क्लस्टर उसका भी क्लस्टर जीरो का इकुवाल है वह सारे को इसमें डाल दो तो थे कैं ऐसे वीड़ोट पर हॉल दुएं पर I want one here I want two here and I want three here so this is what you have achieved let's print df1 so you can see the cluster 0 was all right let's see df2 the cluster one 1 वाले थे सारे आगे let's see df3 जितने cluster 2 वाले थे सारे आगे let's see df4 जितने cluster वाले थे सारे लोग आगे now let's do what let's plot a scatter plot let's plot a scatter plot scatter plot scatter plot clip क्योंकि 4 तुम्हारे पास clusters है तो 4 scatter plots plot होंगे एक ही figure में so we'll start with dlt.scatter as we will अब scatter plot में just tell me your one one axis should be your age and your another axis should be your income column so ठीक है my one axis should be my age my another should be this I am since I am doing for first पहले इस क्लस्ट ले करते हैं तो df1 हो जाएगा यहां पर df1 और इसके लिए हम यह कॉलम चाहते हैं इंकम वाला प्रेट में कॉपी कितना लिखने कॉन जाए है बार रा and let's say this should be of color green let me do it for all the different four rest of the three यह second cluster क्ले हो जाएगा हमारा this should be pink this should be black for df3 this should be for df4 second with a cut harshita stay up with a cut next level is age new y level is your income ठीक है लेबल भी आड़ कर देते हैं लेबल भी आड़ कर देते हैं चलो let's say this is of cluster 0 this is of cluster 1 the table is cluster 2 and the remaining is cluster 2 let's let's have the legends next level to ho गया plt dot legend and let's show the scatterplot this scatterplot looks something like this यह जित्ते green point वाले हैं एक मिन्ट दो बाद ग्रीन होगा क्या oh let's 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 make it so you have these four clusters पहला cluster यह पिंक यहां पे दिख रहा होगा this is your one cluster these siyane ki dho values these are your second cluster yé sarae red waale black waale these are your third cluster and you have a next cluster something like this let's calculate its sillot score let's calculate its silo score so to get the silo score since it is a metric you will get it in here sklearn dot metric let me zoom it here in sklearn dot matrix let's open this you can you can scroll down clustering metrics you can see here the load score let's do it let's calculate it to get this load score first thing you have to import from a sklearn dot metrics import silo score shall we will start with this miss up se paliper model mill library mr. all the time so let's calculate the silo score so b spelling what they are edge to edge to u v t t let's calculate this take it abhi maane k ka value jotha maane kya rakhtha hai maane 4 rakhtha hai so to get this load score you can see here you have to simply use this function where you can see here the parameters are x and your label thik hai so let's see in place of our x we have our column and in place of your labels we have our cluster centers achai kaam karte hai is data set me na is ka cluster center bhi nikalta hai plot karte hai so let's do what let's plot our cluster center tnt dot scatter so if you could see the cluster center agar meriko x axis chahiye to I have to go for all the different rows or harik different rows me just joh column hai jis ka index zero meriko go chahiye tab meriko yeh pahla value milega so I can say go for this thing go for km dot cluster center isi kandar hai right isi meh sare values okay alex gao now we will simply do the indexing kya karo saray row mein jao and get me the index get me the column with index zero to emara x ho gaya similarly y mein we want all the values ये सारे वाल्यूस भी वाई यह वाल्यू इन आर नेक्स दूर गॉर्डिनेे टिक है ऐसा करो श्रेंघ यह सारे कॉलम में जाओ और गॉक्त मी वाल्यूस्ट्व ग्लूम गॉक्त भीट। इसा करते हैं कि लट्मी ती मार्कर आ शरब aspect and let me use the color red and let me make it the let me make the label as my centroid is perfect तब तुम यहां पर था बड़ा का देता हूं यह पूरे cluster का centroid कुछ यह star देख रहा है red star खर्शिता श्रया यह दिख रहा है चलो यह दोनों पॉइंट के cluster बना इसका इसका centroid यहां देख रहा है similarly एक ऐसा black cluster बन रहा है इसका centroid यह है और ऐसे एक green cluster है इसका यह एक centroid है नाओ लेट्स फाइंड आउट इस सिलोट तो यह भी बहुत इसी है और यह पूद दू इस ज़स्ट पास्ट इस पेंगे कि तुम्हारा कितना अच्छा clustering हुआ है in place of x you want all of these values कहां गया यह यह हमारे x labels है ठीक है we'll use this यह हमारे x values है and now you want a label अभी लेबल क्या होगा तुम्हारा किस बेसिस पर तुम्हों प्रेडिक्शन करना है ठीक है the label is simply this column जो तुम्हारा cluster उसके बेसि उसी लेबल के साब से तुम देखो किता अच्छा क्लस्टिंग हुआ है नहीं तो उस पर्टिक्लर वाल्यू का चलो लेट्स फिगर इट आउट तो यह वान के फड़ा आसपास है फड़ा आसपास है तुम्हों को देख रहा हो कि उत्ता चाहिए कि अचहा से फ्लस्ट नहीं हुआ है हम चार क्लस्टिंग कंपा है यह सार एक लिए प्लॉस्टर में आसकता है यह सारे एक cluster में आसकते हैं यह सारे ka प्ल हरे साod So Matrix को देख रहा है इंद ऐस और तूम्हें दिख रहा होगा कि तर स्केल साur नॉठ युनिपॉम एक साक्सिस मेरा 22 से 42.5 तक वारी कर रहे हैं यहां देखो इंकम हमारा कैसे इतना बड़ा वाल्यू है वन लाक सिस्टी थाउजड एटी थाउजड उसके कंपेर में यह 30 क्या है तो मैंने तुमको यह बताया है फीचर स्केलिंग अपने एक सेशन में यह आपने नमला स्टारिजेशन करते हैं वि ब्रेंग बोट अपटी वाल्यूस बोट अपटी राइंज पुट आप दी एज आपने इंकम विस राइंज तो एंग ने तो बाट फुट दाप अट नमलाईज आडेटासेट अट नमलाईज आडेटा तो इसले बार मैंने स्टांडर्ड स्केलर यूज़ किया था तो लेट्स दू विट अफस्ट विए प्रस्ट पो इन एस्कलर नॉट प्रसेशिंग यह व्ल दिपरेंट स्केलर वी उसमें मैंस केलर आज तुम्हार तुमको जो सहील है कि तुम वर्क कर सकते हो देखते हो देखो क्या फिगर आउट करता है तुम्हारे मॉट्री यह अच्छे से इल गोफर दिस आख फ्रस्ट पर एस्कलर वाल्यवा यह को पहले करते हैं ? कि पहले हम कोल्म को करते हैं सबस्क्रोड वालियू भाली वाइवस्ट क कु अपले करते हैं । let's, oops, let's normalize income column, so normalize करने के लिए, you can see, you have all these different values, fit, fit, transform, transform, so let's start with fit, fit, fit क्या करता है, कि, it figures out the range, किसके बीच हम को, या, you can see here, it computes the minimum and maximum, जिसके बीच हम बाद में scaling करेंगे, तो first, let's use this fit, so, सबसे पहले, हम ऐसा करते हैं, कि, अगर तुम यहां, you can see here, you can see, the example, only, सबसे पहले, you have to, fit the data, चलो, इसको यूज़ करते हैं, we use the scalar.fit, तो, ऐसा करते हैं कि, अपने main data set में, यही पर change करते जाते हैं, income में ही, यही पर change करते हैं, तो, सबसे पहले, I have to write, सबसे, define करना होगा, scalar.fit, and in place of data, in place of data, you want your income column, so, यह, min max killer is ready, once it is ready, what you will do, तो, तुमारा जो यह column है, income column, इसको तुम, change कर गोगा, और यह change कैसे होगा, there is this transform function, what it does, कि तुमारा जो feature range जो तुमने पहला fit से निकाला था, उस में तुमारे data value को transform कर देगा, let's use this, let's use this, to get this scalar.transform and in place of x, your x is basically this quantity, you can see your dataset now. तुमारा ना, तुमारा जो आपितल तुमारा था, ज़िस ने कुपतलती वे चामेरे में, तुमारा जो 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 so we'll go in this column मैं ही सुधा रगता हुआ सबसे बढ़े है capital i ता अच्छा मैंने small i ली टिखने यह कॉलम बन गया so i want to replace this column value with our scalar.transform and my x is bf now let's see our data set let me drop this column perfect so now you can see here मार जो इंकम कॉलम पहले कहां वन लाक पॉर्टी थाउजन लाव लाक सम्टिंग था अब देखो यह वन से जिरो के रेंज में आ गया मैं मैं स्केलर जिर्ट वन के भी स्केलिंग करता है लेस्ट नाव दूट फॉर लेस्ट नॉमलाईज आर एंज कॉलम ते विल दूट प्र कि बूट भी इवर इच अब इंकम के जगा इच दूट पी एच लेस्ट चांग अर एज एधे इएज हैं और ट से आड मों तेन आओ तो नव हर्षिता इंस्टा यू मैं सी यूर एच अस वेल आज इर इंकम इस नाव स्केल बिवें जिरो एंड वन तहां एज 50 तक वारी कर रहा था अगेज साब का इंकम 1,50,100,40,100 वारी कर रहा थैं, नो बोथ अफ लिए बवह जबाइन owल ररी इस इरो पारी कर वां यूर मॉल कर न उधन करने के पाद क्या normalization करने के पाद can we build or can we improve the accuracy थोड़ा सा can we do something on that so we'll do this step again again we'll do the same steps again we'll do the same steps build he means clustering 4 values then fit the model for these two column only and again have these predictions now then let's add the cluster information again let's revise the cluster information now you can see अब हमारा cluster कहाँ पहला पॉइंट जो था जो यहां पे हमारा second cluster में था और वो फिर्स क्लस्टर में आगा है थे फोड़ा चेंज आया है data set में तो let's see कि इसके आप से मेरा cluster center अब कितना हो अब यहां पे जब देख लो अब अब यहां अब अब यहां अब यहां अब यहां अ है नहाँ यह क्लस्टर संटर इस अच्छील सम्ट यहां अब यहां पारी ओ जिरो पॉइंट वामा गला जिरो पॉइंट नाइंप यह पहला अब यह प्रहु पार्या का कोर्दिनेट है गुस्टर का है 0.13,0.116 तो इससंटीं स्केल दाउन अब ऐसा करते हैं अगहीं विल यही चीज को तुम स्किप करने के लिए मैंने अपने एक सेशन में अल्यडी बता रहा है शायद रांडम फॉरेस्ट में बताया था या डिसेजन ट्री में मैंने बताया है कि हाउ तु बिल्ड पाइपलाइन तो यह तुम पाइपलाइनिंग से भी कर सकते हो आप प्रिशेट कि तुम पाइपलाइनिंग का यूज करो तो नाओ यूज एपन सी थोड़ा सा चेंज आया है डेटा सेट में थोड़ा सा चेंज आया है हमारा डेटा सेट ने अब तीन पॉइंट आ गए है क्यों कि हमारा यहां देखो एज जीरो से लेके वन तक ही वैरी कर रहा है और हमारा इंकम जीरो से लेके वन तक ही वैरी कर रहा है तो नाओ लेट्स फाइंड आउट इस सिलोट स्कोर पर सब्सक्राइब अच्छी दॉट इस स्किप्ट रू तो नौ यहां अच्छी श्किप्ट रूफ तो नौ यहां आए We have score 0.63. So, Tumhara clustering झुट थो गया, Tumhara clustering ऐखाब हो गया. So, now let's find, अब यह जो clustering 莎 कराब हो हो है, इस बेसिकली बेकर्षी कि तुमhara choice of K was wrong. This was because his choice of K was wrong. So, now let's see, let's implement the elbow method to figure out what is the best K for me. Let's figure out the best k value k value using elbow method so to get the elbow method सबसे पहले I'll have a list इस list में मैं सारे wcss value को store करूँगा, let me zoom it out फोड़ा सा or let me say let's let's make a range let's make a range is range मैं वोग्स ड में वोख तरिगो X संदेज के भाव ररे तकाम रेड़ क्यों की सीथी जी इससे भी या कोई ना कोई 10 क्लustर से जारद धोडि जारद फड़ी होगा 10 क्लustर से जारद धोडि होगा so in general intuition let's work on this only and let's do what let's for k in k range इस range में हम iterate करते हैं और हर बारा model एक काम करते हैं हर बार model प्रेडिक model बनाते हैं then हम क्या करते हैं कि उसको fit करते हैं data and then let's see कि हमारे WCSS या नहीं उसका inertia कितना आता है ठीक है let's build the model जो हम यहां के हम किये है है first let's build this thing जो म्यांके we'll do the same thing है कुछ हम अलग से नहीं कर रहा है हां बस अब यह number of cluster would be this जो हमारा iterator है तभी यह 1 होगा 2 होगा 3 होगा वह इंगा द्यूथ रॉट यहां पर दे सकते में फिट प्रेडिक क्या बिकाज हम लिए वाल्यू नहीं चाहिए अब वहूंक यह वाल्यू इस्प्लेबल्यू दिस्प्रमिकृं पस्मॉर्ट का तो देना find figure out the inertia i don't want to see kya value i am now if you could go here and in escalon dot clustering we have k means ctrl f let's have inertia we have inertia yes let's use this attribute attribute to call करने का तरीका यही होता है कि तुम model जो इस नेम से रखे उसके बगल में लगा दो यह वो अम न तुम चाहते हो कि जब जब यह अधरेट हो यह value तुमारे इस डव्लू और से इस में score हो जाए पतल मैं लिस्ट के session अपने बताया था, I can always go for WCSS.append ठीक है, so once I do this, perfect, it has been done, let's see our WCSS value, so ये पूरे 10 वार iterate के और 10 WCSS values आविए तुमारे प्राव, so ऐसे तुम को कुछ जिसमें देख नहीं रहा है, let's plot a line graph, उस line graph मेरे को पता लग जाएगा, let's plot a curve, let's plot the elbow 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 so to print this elbow plot it is very simple, what you will do, so simply say BLT.plot तुमारे X-Axis में it would be okay k का राएग, sorry, it will be 1, 2, 3, it would be okay range comma your wcss would be in y axis as usual let's have the labels plt dot x label explain kya hai tumhara k plt dot y label y label me tumhara kya hai you have your wcss value chik hai let's have the grid let's have the grid grid skip di kar sakte kohi aysa mullerun hi and let's show ki kya kar meh maara tlt dot so bas you can see you have an elbow figure jab humara kya value one hai to your wcss score is very high and as it gradually comes down you have an elbow point three three ke ba dekhoh sare point almost same hai three ke baad sare point same hai so let's now kya karthayam jaja ya hap na model bana hai na let's do it for three clusters baas kya karna hotta hai a few bitum team cluster ke sath work karri ho toh maara ye separate data frame nahi banega you can see here jab tumhara cluster teen tha yes you can see ultimate cluster can be either zero or one or two your cluster center is only for three different points fella point ka coordinate two-step point ka coordinate three-step point ka coordinate now you have three different this and let's separate it's got other than because we are only working with three data frames so you can see you have a much better clustering up you have a much better clustering than the previous one so let's figure out it's still load score 71 well it's 62 the 71 oh yeah oh you can actually see that's it so this was b k means clustering implementation abu yes a man step kiana palette normalizer use kia separate kia data frame you can push it in a pipeline you can push it in a pipeline pipeline call kanda that's it so i would appreciate ki wo part tuhmu apne se karo until then till then till then i assume ki koi query nahi hooga aaj kya session mein because i made it very obvious aaj if you have any question drop me here if you don't have any question let's wind up i hope ki session samaj maaya hooga if you want to uh revisit my youtube upload ka dunga jau vaha se dekho aga tum koi session dekhi ho achha laghe give me a like give me a thumbs up and if you like something good about that session to comment from america you can tell me so should we wind up today's session so let's uh meet in some other session with some other topic we'll start with pda for the next part ishi ka ek next dimension dimension anti-reduction come discuss karing in next session mein hi akil clustering or dv scan you can figure it out by your own so apne sebi dhima lagau so let's find out today's session good night